Hello all and welcome back to modern history series. Modern history के सीरीज़ में लास्ट क्लास में हम लोगों ने देख रखा था सोशियो रिलीजियस मूवमेंट के बारे में। इस सोशियो रिलीजियस में हम लोगों ने हिंदू, मुस्लिम और अदर तरीके की जो भी रिलीजियस बैकवर्डनेस थी, जो भी ऑर्थोडॉक्सिटी थी और उससे रिलेटेड जो भी मूवमेंट वगैरह चलाए गए थे उनके बारे में लास्ट क्लास में हम लोगों ने डिस्कस किया था। इस सेशन में थोड़ा सा हम लोग स्पेसिफिक रहेंगे और Depressed Class को लेकर के जितने भी मूवमेंट चलाए गए हैं या जो भी ऑर्गेनाइजेशंस बनी हैं, जितने भी कंट्रीब्यूशंस हैं और साथ ही साथ में Women Empowerment को लेकर के जो जो कंट्रीब्यूशंस किए गए हैं उनको हम लोग स्टडी करेंगे और फिर एक क्विक रिवीजन करेंगे कि कौन-कौन से ऑर्गेनाइजेशन हमारे इस पूरे Modern History series में आई हैं, ताकि एक रिवीजन भी आपका हो जाएगा। तो फटाफट शुरू करते हैं डेवलपमेंट को लेकर के। तो सबसे पहली अगर बात करें Depressed Class के लिए कौन सी ऑर्गेनाइजेशन थी, तो गांधी जी ने ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट किया था, नाम था ऑल इंडिया अनटचेबिलिटी लीग, या इसी को बोलते हैं हरिजन सेवक संघ। और इसके लिए इन्होंने हरिजन मैगजीन भी एक चलाई थी। 1932 में जब अंबेडकर जी के साथ में थोड़ी सी मिसकंसेप्शन हो गई थी तो उसके बाद से ये ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी। इसी तरीके से ठक्कर बप्पा थे जिन्होंने सबसे पहली बार आदिवासी टर्म जो है वो कॉइन किया था। डॉक्टर अंबेडकर की कंट्रीब्यूशन क्या-क्या थी, तो 1924 में बहिष्कृत हितकारिणी सभा बनाई गई थी इनके द्वारा और मैगजीन इसी से रिलेटेड निकाला गया था, बहिष्कृत भारत। देखिए, जब भी आप अंबेडकर जी के बारे में बात करेंगे तो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन आ जाएंगी जो कि Depressed Class से ही रिलेटेड है। अब यहाँ पर सोशल एम्पावरमेंट के लिए, पॉलिटिकल एम्पावरमेंट के लिए, राइट्स के लिए, हर चीज़ के लिए अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई है। जैसे बहिष्कृत हितकारिणी सभा, ये सोशल इंक्लूजन के लिए था, तो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि सोशल एम्पावरमेंट के लिए बहिष्कृत हितकारिणी सभा बनाई गई है। इसी तरीके से सोशल इक्वलिटी को लेकर के बनाया गया था समाज समता संगठन या फिर संघ, तो समाज सोशल इक्वलिटी एंड काउंसिल आप बोल सकते हैं यहाँ पर 1936 में। अब लेबर एक तरीके से पॉलिटिकल या फिर कह सकते हैं कि इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया था, इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी। इसी तरीके से एक यूनियन भी बनाई गई थी, the all India depressed class federation. और फिर अल्टीमेटली पॉलिटिकल पावर यानी कि अनुसूचित जाति परिसंघ ये बनाया गया था। तो ओवरऑल अगर आप इसे याद करने की कोशिश करेंगे then it will be difficult for you, लेकिन अगर इसके बैकग्राउंड को देखेंगे, जैसे कि सोशल के लिए बहिष्कृत हितकारिणी हो गई, सोशल इक्वलिटी के लिए आप समाज समता बोल सकते हैं, इकोनॉमिक के लिए इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी हो गई, और यूनियन के लिए all India depressed class federation हो गया, पॉलिटिकल एम्पावरमेंट के लिए अनुसूचित जाति परिसंघ। तो इससे क्या है कि आपको एक आइडिया भी लग जाएगा और चीज़ें ईजिली याद भी हो जाएंगी। विनोबा भावे के बारे में बात किया जाए तो इन्होंने सर्वोदय सोसाइटी की एस्टैब्लिशमेंट की थी। सर्वोदय का जो कंसेप्ट था एक्चुअल में वो गांधी जी का था और ये थी सर्वोदय, सबका उदय, और इसी को लेकर के स्कूल्स वगैरह भी ओपन किए गए थे।
इसी तरीके से बी आर शिंदे साहब थे जिन्होंने अपनी depressed class mission society start की थी। मुडलियार, नयार और चेत्री के द्वारा जो ऑर्गेनाइजेशन या फिर जो पार्टी स्टार्ट की गई थी वो है जस्टिस पार्टी। तो इनको भी याद रखिएगा। देखिए आजकल क्या है कि स्पेसिफिक होकर के क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके एग्जामिनेशन में, तो इस वजह से बहुत ही स्पेसिफिक होकर के आपको पढ़ाई भी करनी होगी, स्मार्ट स्टडी करनी होगी। ज्योतिबा फुले के बारे में बात करें तो देखिए ज्योतिबा फुले को टाइटल दिया गया था महात्मा का, महात्मा ज्योतिबा फुले। हालांकि ज्योतिबा फुले ये तो एक Depressed Class से ही बिलोंग भी करते थे। यही नहीं केवल बल्कि इनकी जो वाइफ थी उन्होंने भी काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूशन दिया था पूरे Depressed Class के वुमेन ऑर्गेनाइजेशन को या फिर कह लीजिए Women Empowerment के लिए भी। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट पुणे यूनिवर्सिटी का नाम इन्हीं की इन्हीं के नाम पर रखा गया है, सावित्री बाई फुले। ठीक है, यहाँ पर इन्होंने क्या किया, ज्योतिबा फुले ने स्टार्ट किया था सत्य शोधक समाज, जो कि Depressed Class के सोसाइटी के एम्पावरमेंट के लिए ही था। इन्होंने कई सारे मैगजीन्स और बुक्स वगैरह भी पब्लिश किए, जैसे गुलामगिरी। अब जैसे Depressed Class का मतलब है गुलाम, और गुलामगिरी यहाँ से आपको एक बुक मिल जाएगी। इसी तरीके से सार्वजनिक सत्य धर्म मिल जाएगा, सत्सार मिल जाएगा, कैफियत मिल जाएगा। और एक और बुक बहुत इंपॉर्टेंट लिखी गई थी, वो थी who were the Shudras. तो ये एक इंपॉर्टेंट आप पब्लिशमेंट बोल सकते हैं जिसको कि आपको रट्टा मारना है। मुकुंद राव पाटिल और शंकर राव ने बहुजन समाज की स्टार्ट की थी। और एक चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये है कि इन्होंने ब्रिटिश गवर्नमेंट का सपोर्ट किया था। तो जहाँ पर बाकी लोग इंडिया के इंडिपेंडेंस के लिए वर्क कर रहे थे, वहीं पे ये लोग ब्रिटिश के सपोर्टर बने हुए थे। इनकी अभी भी प्रॉब्लम थी, खैर इनके बारे में हम लोग डिस्कस फिलहाल नहीं कर रहे हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं Women Empowerment को लेकर के। देखिए Women Empowerment भी अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। This is not only important for the history but also it will be important for essay writing also. ठीक है, तो एसे राइटिंग के लिए भी आपको काफ़ी अच्छा ये रहेगा। लॉर्ड विलियम बेंटिक नाइनटीन एटीन ट्वेंटी नाइन में इन्होंने क्या है सती सिस्टम पर बैन कर दिया था। इसके लिए कौन मतलब काम किया था, तो राजा राम मोहन राय ने काम किया था। राजा राम मोहन राय भी क्यों काम किए थे, क्योंकि इनकी जो बेसिकली, अ, घर में महिलाएं थीं, इनके फैमिली में जो बेसिकली वुमेन थीं, तो उनको भी सती कर दिया गया था और इन्हें पता थी कि कंडीशंस क्या हैं घर की, और इस कारण से इन्होंने पहले ठान लिया था कि हमें अब सती सिस्टम पर बैन लगाना ही होगा। तो इसके लिए इन्होंने तरह-तरह के ऑर्गेनाइजेशंस बनाए, जैसे कि आत्मीय सभा, ब्रह्म समाज, इस तरीके से ultimately ban on sati system लगा दिया गया था। सिमिलरली राधाकांत देव थे जिन्होंने धर्म सभा स्टार्ट किया था। इसके अलावा हार्डिंग वन ने अपॉइंट किया था कैंपबेल को, ताकि जो नर बलि दी जाती है, ह्यूमन सेक्रीफाइसेस वगैरह दिए जाते हैं, उसको रोका जा सके। जैसे कि आप लोग को पता होगा, कभी भी कोई भी वॉर वगैरह होती तो या तो एक नर बलि दी जाती थी या फिर एक बच्चे की बलि दी जाती थी, तो दोनों को ही बेसिकली रोका गया था। तो जो नर बलि रोकी गई थी वो हार्डिंग ने रोकी थी कैम्पबेल की मदद से, और जॉन शोर ने रोका था जो बच्चों की बलि दी जाती थी, यानी शिशुवध होता था, चाइल्ड सेक्रीफाइस होता था, और ये किया गया था जोनाथन डंकन के ही, अ, कह सकते हैं कि प्रपोजल पर।
ईश्वर चंद्र विद्यासागर इसी तरीके से 1856 में विडो रीमैरिज एक्ट लेकर के आया और इससे विधवाओं की रीमैरिज वगैरह स्टार्ट हो गई। डी के कर्वे, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने, इनके कंट्रीब्यूशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है Women Empowerment को लेकर के। डी के कर्वे ने डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी की एस्टैब्लिशमेंट की थी, जो कि आगे जाकर के पुणे फर्ग्यूसन कॉलेज के नाम से जाना गया। पुणे फर्ग्यूसन कॉलेज में ही इन्होंने क्या किया था, 1893 के दौरान में इन्होंने एक विडो महिला से, विडो वुमेन से शादी कर ली थी और 1899 में इन्होंने फर्ग्यूसन कॉलेज से ही एक विडो होम, जो आश्रम होती है, मतलब विधवाओं के लिए आश्रम, ये ओपन किया था। साथ ही साथ में 1906 में, 1906 में, यहाँ पर लिख दिया जाएगा, 1906 में इन्होंने फर्स्ट वुमेन यूनिवर्सिटी भी ओपन की थी। और ये कब किया था, 1899 में विडो होम स्टार्ट किया था। ठीक है, देखिए ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्चुअल डिटेल्स हैं जो कि आपको याद करना है। इसकी जो थ्योरी है, इसके पीछे का जो बैकग्राउंड है, जो कहानी ऑलरेडी हम लोग लास्ट क्लास में डिस्कस किए हुए हैं। तो अगर आपको प्रॉब्लम है then फिर आप पुरानी वीडियो को देखिए और याद करने की कोशिश करिए, क्योंकि ये सब फैक्चुअल डिटेल्स है जो कि आपको याद ही करना है। इसके अलावा वीरेशलिंगम पंतुलु और विष्णु शास्त्री ने विडो रीमैरिज एसोसिएशन स्टार्ट किया था, जो कि ऑब्वियसली रीमैरिज एक्ट के लिए ही प्रपोजल था। एक्ट ऑफ मैरिज पर अगर बात किया जाए कि आखिर में क्या-क्या काम किया गया एक्ट ऑफ मैरिज को लेकर के, तो लड़कियों की उम्र 14 साल और लड़कों की उम्र 18 ईयर्स ये प्रपोज की गई थी एज ऑफ मैरिज के लिए। तो इसमें क्या-क्या काम किया गया था, मतलब कि प्रपोजल आया तो कैसे आया, डेवलपमेंट कैसे हुई। तो सबसे पहले ये जो डेवलपमेंट स्टार्ट हुई थी वो नेटिव मैरिज एक्ट से स्टार्ट हुई थी, ब्रह्म मैरिज एक्ट के द्वारा, जो कि केशव चंद्र सेन ने स्टार्ट किया था। केशव चंद्र सेन के बारे में आपको पता होगा कि इनकी ऑल इंडिया ब्रह्म समाज ये ऑर्गेनाइजेशन थी, ऑल इंडिया ब्रह्म समाज। और यहाँ पर क्या हुआ था, बाद में इस ऑल इंडिया ब्रह्म समाज का भी पार्टीशन हो गया था, फिर कह सकते हैं डिवीज़न हो गया था, और एक साधारण ब्रह्म समाज निकल करके आया था। क्यों आया था? क्योंकि देखिए ये लोग लड़ ही रहे थे बच्चों की शादी को रोकने के लिए, मतलब लड़कियों की शादी 14 ईयर से कम पर शादी नहीं होनी चाहिए, और इन्होंने खुद ही अपनी लड़की की शादी, अ, मतलब 13 ईयर पे कर दी थी, जिसके कारण से इन्हीं, इन्हीं ऑर्गेनाइजेशन में जो लोग थे जैसे कि ए एम बोस वगैरह, ये लोग निकल गए और दूसरी जगह पर बेसिकली साधारण ब्रह्म समाज ये बना लिए थे। तो मोस्ट प्रोबेबली आपको चीज़ें याद होंगी। इसके अलावा एज ऑफ कंसेंट को लेकर के बनाया गया था, यानी कि लड़कियों की अगर एज 12 साल से कम है तो शादी नहीं होगी, बैन किया गया था इसको। और ये किया गया था बाल बहराम जी मालाबारी के द्वारा, ये एक पारसी थे और लाला लाजपत राय ने इनका विरोध किया था, क्रिटिसाइज़ किया था कि नहीं ऐसे एक्ट वगैरह हमें नहीं रखने चाहिए। खैर लाला जी की अपनी अलग कंडीशन थी क्योंकि सोशल प्रॉब्लम उस समय की अलग थी।
शारदा एक्ट पे अगर बात किया जाए तो ये बाल विवाह निषेध एक्ट था, यानी कि जो चाइल्ड मैरिजेस होते हैं उनको अबॉलिश करने के लिए या फिर प्रिवेंट करने के लिए ये एक्ट बनाया गया था। और इनके लिए जो बेसिकली महिला थी वो हरविलास शारदा, इनके कंट्रीब्यूशन से ये शारदा एक्ट पास किया गया था। वुमेन एजुकेशन के लिए सबसे पहले जो बातें कही गई थी वो क्रिश्चियन मिशनरी के द्वारा की गई थी और इसके लिए जो ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी वो थी तरुण स्त्री सभा। याद रखिएगा, तरुण स्त्री सभा। रमाबाई इसी तरीके से वुमेन एजुकेशन के लिए ही काम किया और इन्होंने शारदा सदन की इस्टेब्लिशमेंट की है। अगर एजुकेशन के बारे में और बात किया जाए तो वुड्स डिस्पैच जब आया था तो वहाँ पर भी वुमेन एजुकेशन के लिए बातचीत की गई थी। ऑल इंडिया वुमेन काउंसिल बनाया गया था। चार्टर एक्ट 1833 में जो दास सिस्टम होती है साउथ इंडिया में, उस पर बैन की भी बात कही गई थी। तो ये सारे के सारे Women Empowerment, women education से रिलेटेड चीज़ें थी। ये दोनों ही पार्ट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर जो फैक्ट्स हैं वो आपके अलग-अलग ना सिर्फ प्रीलिम्स में बल्कि मेंस में भी काफ़ी काम करेंगे। तो ये सारी चीज़ें थी। बाकी हम लोग फटाफट जरा क्विक रिवीजन कर लेते हैं जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं। तो देखिए, सबसे पहली जो ऑर्गेनाइजेशन है वो है आपकी अभिनव भारत। नाम पता होगा, वी सावरकर के द्वारा स्टार्ट किया गया था। इसी तरीके से Aligarh Mohammedan Anglo Oriental College जो कि आगे जा कर के अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बन गई, ये सर सैयद अहमद खां के द्वारा स्टार्ट किया गया था। All India Trade Union Congress के बारे में बात करें तो एन एम जोशी ने स्टार्ट किया था। सिमिलरली आर्य समाज स्वामी दयानंद सरस्वती मूलचंद के द्वारा स्टार्ट किया गया था। एशियाटिक सोसाइटी विलियम जोन्स के द्वारा स्टार्ट किया गया था। आत्मीय सभा राजा राम मोहन रॉय थे। आज़ाद हिंद फौज नाम पता होगा कैप्टन मोहन सिंह, और यहीं पर आकर के जो रास बिहारी बोस थे और आपके सुभाष चंद्र बोस, ये दोनों लोग भी मिलकर के आए थे और यहाँ से फिर अल्टीमेटली आईएनए की शुरुआत हुई थी। आज़ाद हिंद सरकार के बारे में बात करें तो सुभाष चंद्र बोस ने ये स्टार्ट किया था। इसी तरीके से बहिष्कृत हितकारिणी सभा थी आपकी। बहिष्कृत हितकारिणी सभा डॉक्टर बी आर अंबेडकर के द्वारा स्टार्ट की गई थी। खैर ये तो आप लोग जानते ही होंगे, इनके बारे में तो हम लोगों ने बेटर तरीके से डिटेल में डिस्कशन किया ही है। फिर आती है बेलूर मठ। बेलूर मठ जो होती है स्वामी विवेकानंद ने स्टार्ट किया था। ब्रह्म समाज इसी तरीके से राजा राम मोहन रॉय के द्वारा स्टार्ट किया गया था। Forward Bloc Subhash Chandra Bose, Ghadar Party Lala Hardayal और काशीराम के द्वारा स्टार्ट किया गया था। खैर इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इन सब ऑर्गेनाइजेशन की जो स्टोरी है, कैसे बना, क्या डेवलपमेंट किए गए, क्यों बनाया गया, ये सब हम लोग डिस्कस करेंगे, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। गर्ल स्कूल ज्योतिबा फुले के द्वारा स्टार्ट किया गया था। हिंदू महासभा मदन मोहन मालवीय के द्वारा। Hindustan Socialist Republican Association Ram Prasad Bismil के द्वारा स्टार्ट किया गया था। एच एस आर ए, जिसमें पता होगा आप लोगों को कि जो भगत सिंह लोग थे ये बेसिकली इसी ऑर्गेनाइजेशन में आए थे। होम रूल लीग के बारे में बात करें तो एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक ने स्टार्ट किया था अलग-अलग जगहों पर, मद्रास में और बॉम्बे में। इंडिया एसोसिएशन इसी तरीके से स्टार्ट की गई थी जो लंदन में दादा भाई नौरोजी ने किया था, और उसकी एक ब्रांच जो इंडिया में खोली गई थी वो थी India association, Anand Mohan Bose, A M Bose के द्वारा स्टार्ट किया गया था। इंडियन लीग इसी तरीके से शिशिर कुमार घोष के द्वारा स्टार्ट किया गया था। इंडियन नेशनल कांग्रेस पता होगा ए ओ ह्यूम के द्वारा स्टार्ट किया गया था। इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस रानाडे साहब के द्वारा स्टार्ट किया गया था, जिसे महाराष्ट्र का सोक्रेटिस भी कहा जाता है, महाराष्ट्र का सुकरात भी कहा जाता है। खिलाफत मूवमेंट के बारे में पता होगा अली ब्रदर्स, ठीक है, इन लोगों ने स्टार्ट किया था। खुदाई खिदमतगार के बारे में बात करें तो खान अब्दुल गफ्फार खान, जिन्हें फ्रंटियर गांधी भी कहा जाता है, जो कि बेसिकली एक पख्तून थे और इनकी कंट्रीब्यूशन भी काफ़ी सिग्निफिकेंट थी इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल के दौरान में। इसी तरीके से मोहम्मद एंग्लो लिटरेरी सोसाइटी बनाई गई थी, अब्दुल लातीफ़ थे इसमें। मुंबई प्रेसिडेंसी एसोसिएशन फिरोज शाह मेहता के द्वारा स्टार्ट किया गया था। मुस्लिम लीग पता होगा आप लोगों को आगा खां और सलीमुल्लाह के द्वारा स्टार्ट किया गया था। इसी तरीके से परमहंस सभा ये दादोबा पांडुरंग के द्वारा स्टार्ट किया गया था। इंपॉर्टेंट है, नाम याद रखिएगा, ठीक है। आत्माराम पांडुरंग, दादा दादोबा पांडुरंग, ये दोनों लोग कंट्रीब्यूटर थे इसमें। पूना सार्वजनिक सभा ये भी रानाडे साहब के द्वारा ही स्टार्ट की गई थी, महादेव गोविंद रानाडे के द्वारा। प्रार्थना सभा में आ जाए तो आत्माराम पांडुरंग थे, इसके अलावा देवेंद्रनाथ टैगोर थे, जिसके बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने लास्ट क्लास में डिस्कस किया हुआ है। रामकृष्ण मिशन के बारे में बात करें तो स्वामी विवेकानंद थे। इसी तरीके से सार्वजनिक सभा थी जो कि दादा भाई नौरोजी ने स्टार्ट की थी। Scientific society sir Syed Ahmad Khan ने स्टार्ट किया था, जिसको भी हम लोगों ने लास्ट क्लास में डिस्कस किया हुआ है। Servants of India society Gopal Krishna Gokhale, जो कि महात्मा गांधी के गुरु थे, और गोपाल कृष्ण गोखले के गुरु कौन थे तो एम जी रानाडे थे, ठीक है। शारदा सदन अभी हम लोगों ने डिस्कस किया, रामाबाई ने स्टार्ट किया था बेसिकली वुमेन के एम्पावरमेंट के लिए। Social service league N M Joshi के द्वारा ही स्टार्ट की गई थी, जो कि इन्होंने बाकी और भी कई सारे इकोनॉमिक डेवलपमेंट्स भी किए थे। स्वराज पार्टी में आ जाएं तो मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास थे। स्वतंत्र श्रमिक पार्टी बी आर अंबेडकर के द्वारा स्टार्ट की गई थी। तत्वबोधिनी सभा ये भी हम लोगों ने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था, देवेंद्र नाथ टैगोर ने स्टार्ट किया था। थियोसोफिकल सोसाइटी ये थी हेलेना ब्लादेवस्की और आर्काक थे, और बाद में इन्हें एनी बेसेंट के द्वारा इंडिया में प्रपोज मतलब कि आगे बढ़ाया गया था। यूनाइटेड इंडिया कमेटी के बारे में बात करें तो उमेश चंद्र बनर्जी, ये इंपॉर्टेंट है, नए हैं, याद रखिएगा। वेद समाज के बारे में बात करें तो आचार्य केशव चंद्र सेन ही थे जिन्होंने वेद समाज स्टार्ट किया था। अब ये वेद समाज कहाँ स्टार्ट किया गया था? ये स्टार्ट किया गया था मद्रास में। हालांकि इसको आगे बढ़ाने के लिए और भी अलग-अलग लोग थे, जैसे कि आपके, अम, नायडू, चार्लू और चेट्टी, इन तीन लोगों का नाम हम लोगों ने बताया था, है ना। <clears throat> तो के श्रीधरालु नायडू याद हो गए आपको, वी राजगोपालाचार्लू और सुब्रमण्यम चेट्टी। तो चार्लू चेट्टी इनके नाम से याद रखिएगा। वेदांत कॉलेज के बारे में बात करें तो राजा राममोहन रॉय ने स्टार्ट किया था। विश्व भारती रविंद्रनाथ टैगोर ने स्टार्ट किया था। Women Indian association lady Sadashiv Iyer के द्वारा स्टार्ट किया गया था। और young Bengal movement Henry Vivian Derozio के द्वारा स्टार्ट किया गया था, ये आपको पता होगा। लास्ट क्लास में इन पर भी हम लोगों ने डिस्कशन किया था। कुछ सोशियो रिलीजियस मूवमेंट के बारे में अगर बात करें तो देखिए ब्रह्म समाज राजा राममोहन रॉय, प्रार्थना समाज आत्माराम पांडुरंग के द्वारा स्टार्ट किया गया था, आर्य समाज दयानंद सरस्वती के द्वारा, theosophical society madam Blavatsky and Olcott के द्वारा स्टार्ट किया गया था, रामकृष्ण मिशन स्वामी विवेकानंद थे, अलीगढ़ मूवमेंट सर सैयद अहमद खां थे। इसी तरीके से देवबंद मूवमेंट यहाँ पर जो है मोहम्मद कासिम वतनवी थे और इसी तरीके से गंगोली भी थे। देखिए नाम याद रखना इनका बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। इसी तरीके से मिशनरी ऑफ चैरिटी आए थे, मदर टेरेसा हो गई, खैर इनको तो कौन नहीं जानता है। होम रूल मूवमेंट स्टार्ट किया गया था एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक के द्वारा, और यहाँ एनी बेसेंट ने भी अगेन वेदों को ज़्यादा प्रमोट किया था। भारतीय विद्या भवन इसी तरीके से कन्हैया मानिकलाल मुंशी थे, ठीक है, के एम मुंशी जिनको बोला जाता है। इसी तरीके से people's union for civil liberty and democratic rights ये जयप्रकाश नारायण के द्वारा स्टार्ट किया गया था। देखिए ये सब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो याद रखना है आपको। इसी तरीके से चिन्मया मिशन थे, स्वामी चिन्मयानंद ने स्टार्ट किया था। पीपल्स एजुकेशन सोसाइटी अंबेडकर साहब के द्वारा। विश्व भारती अभी हम लोगों ने देखा था, रविन्द्रनाथ टैगोर हैं। अभिनव भारत वीर सावरकर अभी हम लोगों ने देखा। चिपको मूवमेंट सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा स्टार्ट किया गया था। इसी तरीके से नर्मदा बचाओ मेधा पाटकर थे। Servants of India society Gokhale साहब की है। सर्वेंट्स ऑफ पीपल सोसाइटी, देखिए दोनों इंपॉर्टेंट है यहाँ पर क्योंकि सर्वेंट से ही रिलेटेड है, तो ये हो जाती है लाला लाजपत राय की। सत्यशोधक समाज ज्योतिबा फुले की थी। सर्वेंट ऑफ गॉड या खुदाई खिदमतगार ये हैं आपके खान अब्दुल गफ्फार खान। अब खुदाई खिदमतगार तो पता होगा लेकिन सर्वेंट ऑफ गॉड नहीं पढ़े होंगे, इसलिए याद रखिएगा। वन महोत्सव स्टार्ट किया गया था के एम मुंशी के द्वारा। भूदान मूवमेंट विनोबा भावे के द्वारा। तत्व बोधिनी सभा देवेंद्रनाथ टैगोर के द्वारा स्टार्ट की गई थी। दादोबा पांडुरंग ने इसी तरीके से परमहंस सभा स्टार्ट किया था। सेवा सदन ये मालाबारी साहब के द्वारा स्टार्ट किया गया था, अभी हम लोगों ने देखा था, है ना। इसी तरीके से वहाबी मूवमेंट ये वलीउल्लाह के द्वारा स्टार्ट किया गया था। अहमदिया मूवमेंट ये मिर्ज़ा गुलाम अहमद के द्वारा स्टार्ट किया गया था, जो कि अगेन मुस्लिमों के ही अगेंस्ट में थे, क्योंकि उस समय मुसलमान जो है हिंदुओं के अगेंस्ट में काम कर रहे थे। सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट ये स्टार्ट किया गया था, ये रामास्वामी अय्यर के द्वारा स्टार्ट किया गया था। तो ये थी बेसिकली कुछ इंपॉर्टेंट Organizations और उससे रिलेटेड कुछ स्पेशल फैक्ट्स जो कि आपको याद रखना एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाय हार्ट करके रखिएगा क्योंकि इससे एक आध क्वेश्चन तो आते ही आते हैं हर साल, तो आपके लिए एक बोनस हो जाएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.